सो, इसका मतलब है यार अगर एक स्टूडेंट आ रहा है तो पांच छह डिपेंडेंट जो है वो साथ में आ रहे हैं, तो उसकी वजह से ही जो है यूके जो है वो काफी ज्यादा कंट्रोल जो है इमिग्रेशन पे लगाने भी वाले हैं आगे। Hello guys, welcome back again to Hum Tum In England. मैं हूं गौरव और आज की जो वीडियो है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। काफी सारे डाउट्स हमारे पास आ रहे हैं कि यार डिपेंडेंट वीजा जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में बंद होने वाला है, जनवरी इंटेक में बंद होने वाला है, सितंबर इंटेक में बंद होने वाला है, या क्या रूल्स हैं ऐसे, क्योंकि आजकल कुछ ऐसे र्यूमर्स हैं कि भाई डिपेंडेंट वीजा के ऊपर कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स लगने वाले हैं या फिर वो बंद हो जाएगा आगे। तो इस बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। काफी ज्यादा मैंने रिसर्च कर लिया ऑनलाइन और देखा कि क्या क्या आर्टिकल्स है वो अवेलेबल है ऑनलाइन और क्या उसमें लिखा हुआ है, क्या इमिग्रेशन रूल यहाँ पे आने वाले हैं और क्या जो होम सेक्रेटरी है यहाँ पे होम ऑफिस में वो क्या वहाँ पे डिस्कशन चल रहा है। तो काफी सारी रिसर्च मैंने यहाँ पे करी है और आपके साथ मैं आज शेयर करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की वीडियो से। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यार ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, जैसा कि आपको पता है यहाँ पे P S W जो है पोस्ट स्टडी वर्क वीजा जो है वो मिलना स्टार्ट हो गया था स्टूडेंट्स को। मतलब स्टूडेंट जो है वो पढ़ाई करने के बाद दो साल का पोस्ट स्टडी वर्क वीजा लगा के यहाँ पे जॉब ढूंढ सकते हैं और जॉब अगर मिल जाती है तो वो यहाँ पे रह भी सकते हैं और अपनी फैमिली को भी यहाँ पे सेटल कर सकते हैं अपने साथ में। तो यार कितने भी यहाँ पे स्टूडेंट्स जो है वो काफी ज्यादा स्टूडेंट्स आए हैं यहाँ पर और अगर उनकी फैमिली है बैक होम में तो उन्होंने उनको भी यहाँ पे माइग्रेट किया अपने साथ। तो ये तो जनरल सी बात है कि अगर उनकी फैमिली है वहां पे वो यहाँ पे आके उनके साथ सेटल हो सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट जो है उन्होंने ये स्टैटिस्टिक्स जो है देखी है और पिछले कुछ सालों के साथ उन्होंने कंपेयर किया है और उन्होंने ये देखा है कि यार काफी ज्यादा स्टूडेंट जो है यहाँ पर इस कंट्री में यूके में काफी ज्यादा माइग्रेट हो रहे हैं। तो ये एक आर्टिकल जो है ऑनलाइन मैंने पढ़ा है, पूरा आर्टिकल, ऐसे दो आर्टिकल है जिसको मैंने अच्छे से पढ़ा है और ये देखा है कि यूके जो है वो रिव्यू कर रहा है अपने इमिग्रेशन रूल्स। ऐसा नहीं है कि एक स्टूडेंट आ रहा है तो एक डिपेंडेंट आ रहा है या दो डिपेंडेंट आ रहा है, पांच पांच छह छह डिपेंडेंट्स भी आ रहे हैं। तो जो उनकी जो नंबर्स हैं, जो कैलकुलेशन है वो फाइव टाइम बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। तो इसी रीजन की वजह से जो आजकल इमिग्रेशन जो है उसके रूल्स जो है वो थोड़े रिव्यू कर रहे हैं यूके गवर्नमेंट, और वो ये देख रहे हैं कि क्या ऐसे रूल्स जो है वो ला सके जिसकी हेल्प से एक तो इमिग्रेशन में कंट्रोल हो सके और वाइल मेंटेनिंग the growth. अब ये भी है कि यार यूके में अगर इंडिया से या और भी कंट्री से अगर स्टूडेंट वीजा पे आते हैं लोग और या फिर यहाँ पे स्किल्ड वर्कर वीजा पे आते हैं और बाद में वो स्किल्ड वर्कर जॉब लेते हैं तो यूके की इकोनॉमी में भी ग्रोथ जो है वो ज्यादा बढ़ेगी। तो वो ये भी नहीं चाहते कि हम बिल्कुल ही स्टूडेंट वीजा को जो है वो बिल्कुल ही स्टॉप कर दे और वो डिपेंडेंट्स ना आ पाए या स्टूडेंट्स ना आ पाए या फिर बिल्कुल ही डिपेंडेंट वीजा को स्टॉप कर दे, ऐसा और अभी कुछ भी आर्टिकल में नहीं लिखा है। The decision is yet to be made, but yes कुछ कंसर्न्स जो है वो चल रहे हैं यूके इमिग्रेशन में। तो जैसा कि इस आर्टिकल में लिखा है, the government will set out a plan in the coming weeks to ensure the immigration system supports growth while maintaining control. तो ऐसा नहीं है यार ये बिल्कुल ही जो है डिपेंडेंट वीजा को बंद कर देंगे, यहाँ पर कुछ कंट्रोल्स हो सकता है ये लगाएंगे ऑब्वियसली क्योंकि नंबर जो है वो बहुत ज्यादा राइज कर रहे हैं, ड्रामेटिकली राइज कर रहे हैं, फाइव टाइम्स बढ़ चुके हैं। ट्वेंटी नाइनटीन में जो नंबर्स थे और जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में नंबर है वो फाइव टाइम्स बढ़ चुके हैं डिपेंडेंट वीजा के स्पेसिफिकली। अब इसी आर्टिकल में आप देख रहे हो नीचे इन्होंने नंबर्स भी लिखे हुए हैं, ending June twenty twenty two four lakh eighty six thousand eight hundred sixty eight sponsor study visa were granted including dependents, which is seventy one percent more than twenty nineteen, the last full year before the pandemic. अब इनमें से इक्यासी हज़ार के अराउंड जो नंबर है that were granted to dependents of sponsored students, which was over five times the twenty nineteen number according to the Home Office national statistics. अब जो होम ऑफिस है वहां पर भी यार नेशनल स्टैटिस्टिक्स जो है वो पूरी देखी जाती है। डेटा एनालिटिक्स आपको पता ही होगा, हर जगह पे डेटा का काम किया जाता है कि भाई कितने नंबर जो है वो पहले थे और कितने अब है। तो इन्होंने जो ये सारी कैलकुलेशन यहाँ पे करी है और इसी रीजन से यूके जो है वो रिव्यू कर रहा है इमिग्रेशन कंट्रोल सिस्टम। अब आप लोग सोचोगे यार कि स्टूडेंट अगर यहाँ पर आता है तो साथ में डिपेंडेंट्स को तो लाएगा ही ना, अपने बच्चों और अपने जो स्पाउस है वो इंडिया में तो नहीं छोड़ देगा या और भी किसी कंट्री से आ रहे हैं। तो इनको ऐसा क्यों लग रहा है कि यार जो अगर यहाँ पे ज्यादा डिपेंडेंट्स आ रहे हैं तो उसका इकोनॉमी पे क्या फर्क पड़ रहा है। तो इसी आर्टिकल में जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, crucially this figure excludes the tax and N I contribution of dependents working in the U K. So basically जो डिपेंडेंट्स होते हैं वो कई बार टैक्स और एन आई जो है वो पे नहीं करते हैं, या फिर अगर वो बच्चे हैं तो वो पे नहीं करते हैं, and so likely underestimate the total economic contribution that international student brings to the U K. So basically जो डिपेंडेंट्स है उनकी वजह से जो इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन है वो कम हो रहा है रादर देन के भाई बढ़ने के बजाय। अब ये जो दूसरा आर्टिकल है telegraph dot co dot U K पे, यहाँ पे लिखा है final decision is yet to be made, अभी तक कोई भी डिसीजन जो है वो नहीं लिया गया है। और इसी में ये भी लिखा है international students are really positive thing for our university, for our community, but if you look at the number of dependents that come with international students, you would expect most international students may bring one dependent, or if they are doing P H D, they may bring their wife, maybe a child. But there are some people who are coming to study in the U K who are bringing five, six more people with them. So इसका मतलब है यार अगर एक स्टूडेंट आ रहा है तो पांच छह डिपेंडेंट जो है वो साथ में आ रहे हैं, तो डेफिनेटली इससे यूके की इकोनॉमी पे फर्क तो पड़ेगा ही यार, क्योंकि अगर वो बच्चे हैं मान लो तो वो ना तो टैक्स देंगे ना एन आई पे करेंगे और इसकी वजह से इकोनॉमी पे ज्यादा फर्क पड़ता है। और हर गवर्नमेंट, हर कंट्री की गवर्नमेंट जो है वो कुछ ना कुछ एक्शन तो जरूर लेती है। अब यार यूके इतना बड़ा तो है नहीं कनाडा जितना या इंडिया जितना, तो यूके जो है वो छोटा है, लैंड जो है वो उतनी ही है और इमिग्रेंट्स जो है वो काफी ज्यादा यहाँ पर आ रहे हैं, तो उसकी वजह से ही जो है यूके जो है वो काफी ज्यादा कंट्रोल जो है इमिग्रेशन पे लगाने भी वाले हैं आगे। तो ये जितने भी प्रपोजल जो है, जितने भी प्रपोजल्स यूके होम ऑफिस में जो ये आए हैं अभी, और जितने भी मिनिस्टर जो है वो यूके इमिग्रेशन के ऊपर जो भी बातें कर रहे हैं, अभी इसका कोई भी डिसीजन नहीं आया है और इसकी क्या टाइमलाइन होने वाली है ये भी कहीं पर मेंशन नहीं है। जब भी फाइनल डिसीजन आएगा वो यूके की गवर्नमेंट वेबसाइट पे आ जाता है और वहीं से ही हमें भी पता लगता है। तो अगर आपको कोई कह रहा है कि भाई यूके का डिपेंडेंट वीजा बंद होने वाला है या फिर कोई ऐसी न्यूज आ गई है तो ये बिल्कुल ही गलत है। अभी ऐसी कोई भी न्यूज नहीं आई है। Yes, there are proposals in U K Home Office, जो मिनिस्टर जो है वो बातें कर रहे हैं, लेकिन कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आती है तो वो न्यूज में आती है डेफिनेटली और यूके गवर्नमेंट वेबसाइट पे आ जाती है। और अगर यूके गवर्नमेंट वेबसाइट पे अभी तक सब कुछ लिखा हुआ है कि आप अपने डिपेंडेंट्स को यहाँ पर ला सकते हो, तो फिलहाल के लिए आप ला सकते हो, बट आगे अगर कोई चेंजेस आते हैं तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे अपने वीडियो के थ्रू। अभी कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी कि यूके में रिसेशन जो है वो आने वाला है और उसकी वजह से अगर आप लोग प्लान कर रहे हो यूके में आने का तो आप डिले भी कर सकते हो। But because of these immigration rules जो डिपेंडेंट के लिए स्पेसिफिकली ऐसे आर्टिकल्स में आए हैं या प्रपोजल्स आने वाले हैं, उसकी वजह से अगर आप लोग प्लान कर रहे हो यूके में स्टडी करने का तो अगर हो सके तो आप जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आ सकते हो, या फिर अभी अगर आ रहे हो तो आ सकते हो आप। हो सकता है कि कुछ रूल्स जो है वो स्ट्रिक्ट हो जाए डिपेंडेंट्स के लिए। जैसे कि आपको पता है कि बैचलर्स वाले जो स्टूडेंट होते हैं वो अपने डिपेंडेंट्स को नहीं ला सकते, तो we never know कि ये मास्टर्स के लिए भी बंद कर दे, सिर्फ पीएचडी स्टूडेंट्स के लिए रखें। तो we never know कि क्या डिसाइड होने वाला है, और कभी भी कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। लेकिन अगर आप प्लान कर रहे हो तो आप अगर आप जनवरी के लिए प्लान कर रहे हो तो that is the best time, आप आ सकते हो। फिलहाल अभी कोई भी ऐसी न्यूज नहीं आई है, but decision is yet to be made. और ये जो अभी प्रपोजल्स है ये फिलहाल स्टूडेंट वीजा के ऊपर है, क्योंकि यूके को अभी भी स्किल्ड वर्कर्स की जो है बहुत ज्यादा जरूरत है। यहाँ पर आफ्टर ब्रेग्जिट इनको यहाँ पर स्किल्ड वर्कर जो है काफी ज्यादा इंडिया से आ रहे हैं और वो डिपेंडेंट भी आ रहे हैं उनके साथ में। लेकिन ये जो फिलहाल जो रिव्यू कर रहे हैं वो खासकर डिपेंडेंट जो है वो स्टूडेंट वीजा के ऊपर जो डिपेंडेंट्स आ रहे हैं। और इस आर्टिकल में ये भी लिखा है, entry for foreign workers to some higher skilled job could however be eased. But अगर कोई हाईली स्किल्ड वर्कर है या फिर स्किल्ड वर्कर वीजा पे यहाँ पर आ रहे हैं तो उनको अभी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ऐसा कोई रूल हाईली स्किल्ड लोगों के लिए नहीं है निकाला है इन्होंने या निकालने वाले हैं। अभी फिलहाल जो है ये स्टूडेंट वीजा पे जो डिपेंडेंट्स आ रहे हैं उनके लिए ये रिव्यू कर रहे हैं अपना प्लान। तो होपफुली यार आपको इस वीडियो से थोड़ी हेल्प मिल गई होगी। ऐसा कोई भी अभी रूल नहीं आया है, but yes there are discussion going on. So अगर कोई ऐसे न्यूज आती है तो definitely we will share with you guys through our videos. So अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, and we wish you good luck to your journey to the U K अगर आप आने का प्लान कर रहे हो यहाँ पर। और कोई भी ऐसी न्यूज आती है तो यार अनफॉर्चुनेटली अगर वो आपके फेवर में नहीं है तो आप उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। जो यूके गवर्नमेंट है वो डेफिनेटली इमिग्रेशन पे कंट्रोल जो है वो लगाने का सोच रही है। तो अगर आप यूके आने का प्लान कर रहे हो तो आप यहाँ पे जल्दी जल्दी आ सकते हो। तो hopefully if you like the video please hit the like button and subscribe to our channel. और कमेंट करके बताओ अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी आपको फीडबैक देना हो हमारी वीडियोस पे तो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।